आखिर टाइटन आए कहां से, इनकी शुरुआत कहां से होती है, इनके ओरिजिन कहां से होता है। ये जो एलिडियाज हमें दिखाए जाते हैं, एलिडियाज जो लोग हैं, शायद मैं ये नाम सही से ले रहा हूं, और ये कहा जाता है कि जो एलिडाज एलिडियाज एलिडियाज जो है वो यामीर के वंशज हैं। आखिर ये यामीर है कौन, ये कहां से आई है, इसके पास टाइटन की पावर, ये कहा जाता है ना कि यही ओरिजिन है टाइटन का, ये इसी के पास, इसी से जो है आगे टाइटन बने हैं, तो आखिर ये यामीर के पास पावर कहां से आई? तो इतने सारे सवाल थे जब ये Attack on Titan जब मैं देखने बैठा था, तब कहीं ना कहीं बार बार जब भी नाम सामने आते हैं एलिडियाज यामीर के वंशज हैं ऐसे कुछ करके, तो मैं सोचता था यार ये शुरुआत कहां से हुई, कुछ ना कुछ तो बताओ। फिर ये सोचा कि आने वाले एपिसोड में कहीं ना कहीं डेफिनेटली इसके बारे में बताया तो जाएगा, और वो कह सकता हूं कि फिफ्थ एपिसोड के अंदर यानी Attack on Titan के सीजन फोर के पार्ट टू के फिफ्थ एपिसोड में हमें ये दिखा दिया जाता है कि भैया हिस्ट्री क्या है। और सच में ये देखकर दिल गार्डन गार्डन हो जाता है, यानी फिफ्थ एपिसोड को देखकर जो सवाल इतने सारे थे इतने टाइम से, वो कहीं ना कहीं शांत होते हैं और देखकर इतनी ज्यादा खुशी होती है, इतना सेटिस्फाई होता है कि यार आखिर हमें वो शुरुआत पता चलती है कि पावर Attack on Titan की, मतलब जो टाइटन की जो पावर है वो कैसे यामीर के पास आती है और यामीर से कैसे बाकी के जो उसकी पावर को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है बाकी लोगों में, और फिर वो कैसे वंशज बनते हैं यामीर के। भाई वो चीज देखता हूं ना तो इतनी ज्यादा खुशी होती है। और सच में जो ये हिस्ट्री दिखाई गई है वो बहुत ज्यादा भयानक है, जिस तरीके से यामीर की पावर को आगे डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। वो मतलब इच्छा तो हो रही है बताने की, बट मैं चाहता हूं कि वो आप खुशी महसूस करें जो मैं महसूस कर रहा हूं कि यार बहुत ज्यादा अच्छा लगा ये फिफ्थ वाला एपिसोड देखिए। देखिए फोर्थ एपिसोड जब मैंने देखा था तो वहां पर एक कहीं ना कहीं मेरे अंदर ये था कि यार ये Eren चाह क्या रहा है, जीक को डर लगने लग गया यार उसको, भाई ये बंदा जैसे मैं सोच रहा हूं, यानी जीक सोच रहा है कि मेरे अकॉर्डिंग चीजें होंगी, नहीं नहीं ऐसा नहीं होता भाई, जैसा Eren चाह रहा है वैसा होगा। और ये सब चीजें देखी और उसको इतने भयानक रूप से, इतनी जबरदस्त एनिमेशन से उसको रिप्रेजेंट किया जाता है, एक तरह तो सोचने पर मजबूर हो जाते हैं यार ये बंदा चाहता क्या है। और फिर ये कह सकते हैं कि फिफ्थ एपिसोड में हमें वो जवाब मिलता है कि Eren क्या चाहता है, और Eren जैसे अपने लोगों को एक मैसेज कन्वे करता है कि भाई देखो हम जो एल्डियाज हैं, ये जो लोग हैं हमारे जो यानी हम यामीर के जो वंशज हैं, हमें हर बा, बाहर के जो दुनिया के जो लोग हैं हमें मारना चाहते हैं, सिंगल एक बंदे को भी नहीं छोड़ेंगे वो, क्यों नहीं चाहते, क्यों नहीं जिंदा छोड़ना चाहते। खैर वो जब आप जान जाओगे, जब आप ये एपिसोड देखोगे, और कहीं ना कहीं हमें ये दिखाया जाता है कि हिस्ट्री में जो ये मार्ले के जो लोग हैं, एलिडियाज के लोग हैं, ये बहुत टाइम से आपस में लड़ते आ रहे थे, और एलिडियाज के पास कहीं ना कहीं ये पावर हाथ में आ जाती है यामीर, यामीर की, मतलब यामीर जो है, यामीर कहां से आई ये भी हमें दिखाया जाता है। यामीर के पास जो टाइटन की पावर कहां से आती है, जैसे वो पावर उसके पास आती है तो एलिडियाज जीतने लगते हैं, सबको तबाह कर देते हैं। मैं स्पॉइलर तो दे रहा हूं ना, मुझे लगता है खैर यहीं चुप हो जाना चाहिए। सच कहूं यार Attack on Titan का जो सीजन फोर है उसका सेकंड पार्ट जब से आया है ना यार, इसने हाइप बहुत ज्यादा क्रिएट करके रख रखी है। हर एक एपिसोड देखने के बाद उसका अगला एपिसोड देखने की इतनी ज्यादा इच्छा होती है और पता ही नहीं चलता यार, एक तो टाइम कब बीत जाता है जब हम एपिसोड देखने के देखने बैठते हैं। और सच में ये बहुत ज्यादा खूबसूरती की बात है कि जो इसके मेकर्स Attack on Titan के जो मेकर्स हैं उन्होंने इतनी जबरदस्त तरीके से एनिमेशन को, ये एनिमे को इतना बढ़िया डिजाइन करके हमें दिया है, इसकी कहानी इतनी जबरदस्त है, हम मतलब इसको देखते ही रह जाते हैं। इसकी कहानी में कब टाइम बीतता है यार ये पता ही नहीं चलता। यही तो चीज होती है, यही कला होती है, मुझे काफी ज्यादा पसंद आती है। हाँ भले ही वेट करना पड़ता है, एपिसोड खत्म हो गया एक हफ्ते तक वेट करना पड़ता है, बट कर लेते हैं यार, कोई ना, उसके बाद हमें अच्छा ही देखने को मिलेगा। और जो ये Attack on Titan में जो एनिमेशन की जा रही है ना भाई सब बहुत जबरदस्त लग रही है। फिफ्थ एपिसोड में जब हम यामीर की जब स्टोरी उसके अंदर या फिर जो टाइटन की हमें स्टोरी दिखाई जाती है, जिस तरीके की एनिमेशन उसमें की गई है यार, वो वाकई में कमाल की है। सच में काबिल तारीफ है Attack on Titan के मेकर्स की, जिन्होंने इतनी जबरदस्त तरीके से इन चीजों को हमारे सामने रखा है, इतनी बढ़िया कहानी हमारे सामने लेकर आए हैं, मतलब देखने की इच्छा होती रहती है। इतने बढ़िया बढ़िया जो एपिसोड्स आ रहे हैं, और सच में ये एनिमे जो ये Attack on Titan का जो एनिमे वो सच में वाकई में कमाल कर रहा है। और एक बात तो यार मैं तो भूल ही गया, जो फिफ्थ एपिसोड के जो लास्ट में Eren अपने लोगों को मैसेज देता है, और मैसेज देने के बाद भाई साहब जैसे उसके एक्शन दिखाए जाते हैं, मतलब जो वो कर देता है यार। देखो इसके अंदर एक बात बोली गई है, जो एलिडिया जो लोग हैं वो एक आइलैंड पे रह रहे हैं और अपने चारों तरफ उन्होंने जो दीवारें बना रखी हैं, अब उन दीवारों के जो नाम है वो नाम क्यों रखे गए, मतलब उनका पीछे लॉजिक है, वो भी ये जब चीजें दिखाते हैं ना यार इतना अच्छा लगता है, सेटिस्फाई चीजें लगती है। देखो ये जब चीजें जब एक दूसरे से कनेक्ट की जाती है ना, इंटरेस्ट और बढ़ने लग जाता है। अब Eren ने जो लास्ट में किया भाई, उन दीवारों से कुछ निकलता है, मैं मतलब लोगों को स्पॉइलर दूं बट कंट्रोल कर रहा हूं, मतलब जो लास्ट में वो करता है यार, अगले एपिसोड के लिए इतनी ज्यादा उत्सुकता है यार। अब ये इतनी मतलब आराम, खैर खैर मैं ज्यादा नहीं करते हैं, तो मैं ये कह सकता हूं कि यार कुल मिला के अब तक का भाई बहुत जबरदस्त एक्सपीरियंस रह रहा है। मतलब देखो यार रिव्यू क्या कह सकते हैं इसमें, रिएक्शन ही कह सकते हैं। मतलब इतना ज्यादा अच्छा, इतनी ज्यादा खुशी होती है जब ये एपिसोड आते हैं, इनको देखते हैं और काफी ज्यादा अच्छा लगता है। खैर अपना एक एक्सपीरियंस प्लीज कमेंट बॉक्स में लिख देना कि आपको कैसा लग रहा है। और हाँ, जिन्होंने मांगा पढ़ रखे ना तो दूर रहना कमेंट बॉक्स से, अबे तुम्हारा कोई भरोसा नहीं, इतनी ज्यादा क्यूरियोसिटी हुई हुई है ना इसको आगे वाले देखने की, इसका एपिसोड कैसा आएगा आगे का, किसमें क्या होने वाला है, क्या क्या चीजें निकल के आने वाली हैं, कैसी स्टोरी होने वाली है। खैर मैं इस पे तो प्रिडिक्शन करना ही छोड़ चुका हूं, जो आएगा भाई साहब देख लेंगे, तुम दिखा दो बस। तो भाई तुम दूर रहना मांगा वालों, और जिन्होंने नहीं पढ़ रखी है थोड़ा बहुत यार कंट्रीब्यूशन करना कमेंट सेक्शन में। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।